चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wifistudy channel पर, changing the way of learning. Wifistudy is a part of Unacademy. एक बार बताइएगा, आवाज़ आ रही है आप सभी को, है ना? देखिए, साइंस का मैंने एक ये एमसीक्यू फुल रिवीजन सेशन रखा है, ओनली SPECIAL SESSION है जिसमें मैं आपको ऐसे 200 क्वेश्चन करा देता हूँ जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अगर आप साइंस वैसे भी नहीं पढ़ रहे और आपके पास समय भी नहीं है तो ये 200 क्वेश्चन देखिए और अपने एग्जाम में जो लिमिटेड क्वेश्चन होते हैं साइंस के वो आपको इसमें से मिल जाएंगे। ठीक है, एक बार बताइए ऑडिबल टू एवरीवन। फिर देखो, और जो करंट अफेयर की क्लास है ना, उसका टाइमिंग मैं बता देता हूँ अभी कि 10 बजे है या 11 बजे। मैं सोच रहा हूँ कि इसी के कंटिन्यूएशन में करा दूँ, ठीक है। तो जस्ट let me सी, चलो पहले अभी यही स्टार्ट कर देते हैं, बाकी देखेंगे चीज़ें, है ना। चलिए तो इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। करंट अफेयर आपको मिलेगा, आप कंटिन्यू कर लेना, ठीक है। अभी मैं बताता हूँ आपको क्लास के अंत तक, इस क्लास के अंत तक बताता हूँ क्या टाइमिंग रखी हुई है, लेकिन मैं बस इतना बता सकता हूँ करंट अफेयर बहुत काम का है। बाकी आप अनअकैडमी पे स्टेनो और कोड एग्जाम्स की भी तैयारी कर सकते हैं। <coughs> General science फुल रिवीजन है, ओनली द गुड क्वेश्चन जो भी आपके काम के हैं। स्कॉलरशिप टेस्ट आप ज़रूर अटेम्प्ट करें कल, ठीक है। ध्यान रखिएगा, आप टेलीग्राम चैनल पे करंट अफेयर का लिंक ले पाओगे, 10 और 11 के बीच में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है, देख लेना, ठीक है। तो आपको काम की क्लास है, आप 11 बजे, मैंने मैराथन रखी है, 3 घंटे चलेगी, ठीक है, 3 घंटे मैराथन चलेगी, आप आराम से पढ़ें, ठीक है। और काम का है, मतलब 300 क्वेश्चन उससे बाहर नहीं आएगा। Ask doubt, रेज हैंड का ऑप्शन, रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन, जो फ्री क्लासेस हैं, जैसे आप अनअकैडमी पे अनलिमिटेड एक्सेस चाहते हैं तो आप एक कोर्स ही ज्वाइन कर लीजिए, उसमें अनलिमिटेड एक्सेस रहेगा। आप ssc के कोर्स की फीस हाइक होने से पहले जुड़ना, जैसे नया बैच आ रहा है उसमें आप ssc की कोर्स की फीस हाइक होने से पहले जुड़ जाओ, सो that कि आपको फ़ायदा हो। लाइव अमन कोड से अपने डिस्काउंट ले लेना, ठीक है, ये डिस्काउंट आपको लाइव अमन कोड से मिल जाएंगे, ठीक है। आ, बिल्कुल आ, जंगीर, ये जो है आपका एग्ज़ाम जो आ रहा है ना परसों, उसके लिए बहुत कारगर साबित होगा। आपके एग्ज़ाम में वैसे भी साइंस आनी है, तो आप ये 200 क्वेश्चन देख जाओ, ठीक है, जितने भी होते हैं। बताइए, which of the following is to be found in the nail polish remover. इसमें से क्या नेल पॉलिश रिमूवर में होता है, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। नेल पॉलिश रिमूवर में इसमें से क्या होता है, जल्दी से बताइएगा। अच्छा क्वेश्चन है सारा का सारा, शेयर करो, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है एसीटोन, इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, which of the following gas is use in cigarette lighters, बताइए। अब ये सारे क्वेश्चन एप्लीकेशन बेस्ड है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन जितने भी मैं आपको करा रहा हूँ सारे एप्लीकेशन बेस्ड हैं। आपका साइंस का जो प्रायोरिटी क्वेश्चन होता है ना वो एप्लीकेशन बेस्ड होता है, तो मैं वही करा रहा हूँ आपको कि प्रायोरिटी क्वेश्चन है एप्लीकेशन बेस्ड। तो ये एसीटोन इसका आंसर है। सिगरेट लाइटर में क्या होता है? तो आंसर है इस क्वेश्चन का ब्यूटेन, ठीक है। सिगरेट लाइटर में क्या होता है? ब्यूटेन होता है। एक और क्वेश्चन देखिए, growth and repair of damage tissue involve which of the following. एक डैमेज टिश्यू अगर उसकी ग्रोथ है या फिर उसका रिपेयर हो रहा है तो उसमें क्या होता है? मिटोसिस प्रोसेस है, मिटोसिस और मायोटिक दोनों हैं, ठीक है। बताइए अमायोटिक प्रोसेस है, कौन सी प्रोसेस होती है? डिफिकल्ट क्वेश्चन है, बताइए आंसर क्या है। क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, काम का है, और करंट अफेयर का इससे भी गजब क्वेश्चन आने वाला है आज। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, मिटोटिक सेल डिवीजन ओनली, ठीक है। जब ग्रोथ या रिपेयर होता है तो मिटोटिक सेल डिवीजन होता है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, presence of which of the following prevent coagulation of blood inside. देखो इसमें से क्या होने की वजह से ब्लड कोएगुलेशन नहीं होता। बड़ा अच्छा क्वेश्चन और आसान भी है, कुछ भी नहीं है इसमें, ये बहुत सरल सवाल है, ये बहुत सरल सवाल। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है हेपरिन, इसका आंसर है, ठीक है, हेपरिन इसका आंसर है, ठीक है। हेपरिन अगर है तो ब्लड कोएगुलेट नहीं होगा और ये सेफ्टी होती है, ठीक है, ये सही चीज है, ठीक है। What is the full form LTE with respect to mobile? अगर मोबाइल की रिस्पेक्ट में देखा जाए तो LTE का मतलब क्या है? आप देखते हो ना आपके फोन LTE enable है कि नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर है लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये इसका क्वेश्चन का आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, कमेंट करिएगा। पते dietary intake of dash is essential for the normal functioning of thyroid gland. पते क्या खाना जरूरी है थायराइड ग्लैंड की फंक्शनिंग के लिए? बड़ा आसान है, अगर ये नहीं खाएंगे तो आपको जॉइटर हो सकता है, आपको पता ही होगा इसके बारे में। तो ये एक बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। अगर ये कंज्यूम नहीं करते तो जॉइटर की संभावनाएं होती हैं, तो जॉइटर की संभावना किसमें होगी, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए।
बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अच्छा, तो जॉटर की संभावना किस वजह से होती है कि अगर अगर आप आयोडीन कंज्यूम नहीं करते। Chemical component that is invariably found in all the virus, इसमें से कौन सा कंपोनेंट है जो सारे वायरस में पाया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, general science full revision है। अगर आप आज इस क्लास में आ गए हो तो एक क्लास कंटिन्यू कर लो, जिससे आपकी जो है तैयारी अच्छी हो जाएगी। चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है कि एक वायरस में प्रोटीन तो होना ही, कोई सा भी वायरस होगा प्रोटीन होगा उसमें, ठीक है, सिंपल सा है, कोई सा भी वायरस होगा प्रोटीन होगा उसमें, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, है ना, एक और क्वेश्चन देखिए, conversion of chemical energy into electrical energy. जो केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है वो किस में होती है? इसमें से क्या है जो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है? बताइए इसमें से क्या कन्वर्ट करता है? चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो, तो इस क्वेश्चन देखो, जैसे अब ये क्वेश्चन है कि क्या इसमें से कन्वर्ट करेगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर है बैटरी। बैटरी जो है केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। Inertia of an object tends to cause the object what? Inertia, देखो इनर्शिया क्या होता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट को उसकी ओरिजिनल स्टेट में रहने की हेल्प करता है। सिंपल सा है कि जिसका जितना जड़त है वो उतना ही अपनी ओरिजिनल स्टेट में रहेगा, ठीक है। Resist any change in the state of motion, क्या इसका आंसर ये होगा? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर है resist any change in its motion. एक और क्वेश्चन देखिए, which micro organism is penicillin obtain from? बताइए पेनिसिलिन जो है कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ऑब्टेन होता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर देखो, ध्यान रखना है, इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये फंगाई से, ठीक है, फंजाई से ऑब्टेन होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए what is the other name of conventional source of energy? बताइए कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी जो है उनका दूसरा नाम क्या है? बताइए कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी जो है इनका दूसरा नाम क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, non renewable source of energy है, ठीक है, non renewable source of energy obviously है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए which among the following disease is very rare in women and is compare to man. Womens में ये डिसीज बहुत कम होती है, ये ध्यान रखना। कन्वेंशनल क्या है, नॉन रिन्यूएबल, ठीक है, और जो रिन्यूएबल है वो नॉन कन्वेंशनल है, जो रिन्यूएबल है वो नॉन कन्वेंशनल है, दोनों में फर्क ध्यान रखना, ठीक है। क्वेश्चन आता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। जो वुमेन्स में जो है ये डिसीज कम होती है और मेंस में ज़्यादा होती है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखना कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस वैसे एक जेनेटिक है, ठीक है, लेकिन हाँ ये वुमेन्स में जो है कम होता है। ऐसे ही और भी बहुत उदाहरण है जो आपको मिल जाएंगे इस क्वेश्चन पे। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है एंटी ट्रांसपेरेंट इन प्लांट। इसमें देखिए जो ट्रांसपिरेशन प्रोसेस को रोकता है, एंटी ट्रांसपेरेंट जो है प्लांट में क्या होगा बताइएगा। इस क्वेश्चन का आंसर है जो ट्रांसपिरेशन प्रोसेस को प्लांट में रोकता है, जो कि प्लांट के लिए बहुत खतरनाक होता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है कि इस क्वेश्चन का आंसर फिनाइल मर्करिक एस्ट जो है ये है phenyl mercuric acetate. Electric need of an artificial satellites are fulfilled by which. देखो जैसे एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट लॉन्च की है, उसको इलेक्ट्रिसिटी की जो जरूरत होगी वो कैसे फुलफिल, <coughs> कौन सा तरीका होगा, ठीक है, इलेक्ट्रिक नीड्स को फुलफिल करने का तरीका कौन सा होगा, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इलेक्ट्रिक नीड्स को फुलफिल करने का तरीका जो है वो है सोलर सेल पैनल्स का, ठीक है, सोलर सेल पैनल्स का है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, most potent green house gas, ये मैंने आपको बताया था। हाँ इसका आंसर एन टू ओ ही है। मैंने कहा था कि मैं साइंस की क्लास में इस क्वेश्चन को कवर करा दूंगा कि क्या कौन सी गैस इसमें सबसे ज़्यादा जो है शक्तिशाली है ग्रीन हाउस गैसेस में, तो आंसर एन टू ओ है, ठीक है। इसकी टेंडेंसी बहुत ज़्यादा होती है, सी एफ सी गैसेस से भी ज़्यादा होती है, ठीक है, ये ध्यान रखना, एन टू ओ इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, कमेंट करेगा।
Which is not natural occurring green house, इसमें से कौन सी natural occurring green house gas नहीं है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? नेचुरल अकरिंग नहीं है, आर्टिफिशियली बनती है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आर्टिफिशियली बनती है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नेचुरल अकरिंग जो कौन सी नहीं है, मतलब आर्टिफिशियल बनती है, तो आंसर है इथेन। ठीक है, इथेन है, ग्रीन हाउस गैस है और आर्टिफिशियली बनती है, not a natural green house gas. Process of obtaining food by amoeba is known है, बड़ा आसान क्वेश्चन है। ठीक है, अमीबा जो फूड गेन करता है, ठीक है, अपने इनसाइड लेता है, तो वो उसे हम कहते हैं फैगोसाइटोसिस। ठीक है, फैगोसाइटोसिस उसे कहते हैं। थोड़ा सा ऐसा लग रहा होगा मुश्किल, लेकिन है नहीं, ये नाइन्थ क्लास का कंसेप्ट है, टेंथ क्लास का sorry. Most of the water available to us are what, हमारे जो पानी अवेलेबल है अर्थ पे वो किस फॉर्मेट में सबसे ज़्यादा अवेलेबल है, बताइए। Ground water, sea water, glacial, ocean, बताइए क्या आंसर है। चलो तो ध्यान रखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ग्राउंड वाटर में, ठीक है। अब क्या होगा कि कोई कहेगा सर ग्लेशियल लगाइए आंसर आप इसका, तो ग्लेशियल बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है, है ना। जो हमें अवेलेबल है वो ग्लेशियर थोड़ी है, आ, हमें अवेलेबल की बात करो, ठीक है। हम हम तो ज़मीन से ही पानी निकालते हैं, ग्लेशियर्स में थोड़ी जाते हैं पानी दे दो सर, ग्लेशियर्स का पानी तो काम ही नहीं है किसी, है ना, अभी तक तो, और ओशन का भी नहीं है, ठीक है, सी वाटर भी नहीं है, तो ग्राउंड वाटर ही है हमारे लिए। तो समझ रहे हो कॉमन सेंस कंसेप्ट क्या है उसमें। और which of the following ampere second unit is use, बताइए। बड़ा आसान है, चार्ज के लिए यूज कर सकते हैं, और इसका कारण ये भी है कि V is equal to I Q वाला फॉर्मूला लगाओ, अपने आप आ जाएगा, ठीक है। V is equal to I Q वाला फॉर्मूला लगाना, आंसर आ जाएगा। Which of the following process does not contribute to the CO two pool, इसमें से किससे CO2 प्रोड्यूस नहीं होता, बताइए, इसमें से किससे CO2 प्रोड्यूस नहीं होता, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसमें से किससे CO2 प्रोड्यूस नहीं होता, आंसर क्या है इस क्वेश्चन। चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलो तो CO2 किसमें प्रोड्यूस नहीं होता? देखो इसका रीजन है फोटोसिंथेसिस, कार्बन डाइऑक्साइड जो है डेफिनेटली आप सभी जानते हैं कि जो फोटोसिंथेसिस है उसका CO2 प्रोडक्शन का कोई रीजन नहीं है, ठीक है। तो आसान है क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा। रेस्पिरेशन तो प्रोड्यूस करता है, रेस्पिरेशन में हम एक्सहेल क्या करते हैं, CO2 तो एक्सहेल करते हैं, फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन एक्सहेल होता है, ऑक्सीजन आता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो बड़ा आसान क्वेश्चन था। Which of the following friction is also kinetic friction, बताइए, मुश्किल क्वेश्चन। कौन सी फ्रिक्शन को काइनेटिक फ्रिक्शन कहते हैं, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है। कौन सी फ्रिक्शन को काइनेटिक फ्रिक्शन कहा जाता है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन सी फ्रिक्शन को काइनेटिक फ्रिक्शन कहा जाता है, तो आंसर इस क्वेश्चन का स्लाइडिंग फ्रिक्शन को, ठीक है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन को कहा जाता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, है ना, एक और question, complete breakdown of pyruvate to give carbon dioxide, water and energy is what, ये प्रोसेस कहाँ पे होती है, ठीक है। प्राइवेट जो है ब्रेकडाउन होता है और कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी प्रोड्यूस करता है, और ये सारी प्रोसेस माइटोकॉन्ड्रिया में होती है या कहीं और होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है एनर्जी पावर हाउस जो सेल है वो कौन सा है, वो माइटोकॉन्ड्रिया है। तो डेफिनेटली पावर हाउस जो है माइटोकॉन्ड्रिया है, तो आंसर भी जो है इस क्वेश्चन का, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये है, अरे बिल्कुल सही है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन होता है, रोलिंग फ्रिक्शन थोड़ी होता है, रोलिंग तो बढ़िया चीज़ होती है, रोलिंग में फ्रिक्शन नाम की होती है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, स्लाइडिंग फ्रिक्शन इज, ठीक है, ध्यान रखिएगा ज़्यादा होती है रोलिंग फ्रिक्शन से। ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया, इसका आंसर। एक और question, which of the following has the lowest energy EMT, जो स्पेक्ट्रम है ईएमटी स्पेक्ट्रम, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का, जो ईएमटी स्पेक्ट्रम है उसमें सबसे लोएस्ट एनर्जी किसकी है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों ध्यान रखना, रेडियो वेव्स है सबसे लोएस्ट, सबसे मतलब सबसे ऊपर जो है ना हाईएस्ट एनर्जी है, सबसे नीचे लोएस्ट एनर्जी है, ठीक है, सिंपल से याद रखो, ठीक है, क्योंकि लोएस्ट एनर्जी पूछा ना, आप रेडियो वेव्स तो सबसे नीचे होती है, तो आप ये समझ लो स्पेक्ट्रम में सबसे ऊपर हाई एनर्जी है, ठीक है, और सबसे नीचे लो एनर्जी, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन है, in ecosystem zooplankton is an example of which of the following. इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इकोसिस्टम में जो जू प्लैंक्टन्स होते हैं वो किसका उदाहरण है, जल्दी से बताइए, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है हेटेरोट्रॉप्स है। जू प्लैंक्टन किस कैटेगरी में आएंगे? हेटेरोट्रॉप्स की कैटेगरी में। ऑटोट्रॉप्स मत बताइएगा इसका, ठीक है, गलत हो जाएगा, ठीक है। जू प्लैंक्टन जो है हेटेरोट्रॉप्स की कैटेगरी में है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, <coughs> चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं करना है। बी क्या है? Volume occupied by the molecule इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Which of the following organ is known for food pipe? Oesophagus है, बहुत ही आसान क्वेश्चन कि जो हमारे बॉडी में फूड का पाइप है उसे हम ऑसोफेगस कहते हैं, ठीक है। बहुत सरल सवाल है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ऑसोफेगस इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, which of the following vitamin is also known as biotin? कौन से विटामिन को बायोटिन कहते हैं बताइए, कौन से विटामिन को बायोटिन कहा जाता है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, इसमें से कौन से विटामिन को बायोटिन कहा जाता है? तो वो थोड़ा सा मुश्किल भी क्वेश्चन हो गया, विटामिन बी सेवन को कहा जाता है। एक और क्वेश्चन देखिए, rate of change of velocity with respect to time is called as what? ठीक है, rate of change of velocity with respect to time is called as what? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। ये इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, एक्सेलरेशन कहते हैं इसे, ठीक है, इससे आसान कुछ भी नहीं हो सकता साइंस में, <laughs> इतना ये तो आना चाहिए था, ठीक है। अगर एक डिसीज बहुत सारी कंट्रीज में स्प्रेड हो जाए तो उसे हम क्या कहेंगे बताइए। बड़ा बेसिक सा सवाल है, ये कॉमन एग्जाम्पल है अभी के, ठीक है, कि भाई कौन सा अगर अगर कोई डिसीज जो है बेसिकली हर कंट्री में फैल जाए तो उस डिसीज को क्या कहेंगे, पेंडेमिक या एपिडेमिक। तो दिमाग में रखिएगा उसे हम पेंडेमिक कहेंगे, है ना। सीजीएस कौन सा है? सीजीएस मतलब सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर इसकी यूनिट दे रखी है, तो आसान क्वेश्चन है। Out of the following which is insulating material, बताइए आंसर। इंसुलेटिंग मतलब जो करंट फ्लो नहीं करेगा। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इसमें से कौन सा करंट फ्लो नहीं करेगा? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? पेपर इसका आंसर है, ठीक है, पेपर इसका आंसर है, ठीक है। पेपर डेफिनेटली कंडक्ट नहीं करेगा। इसमें आप कुछ बच्चे गोल्ड लगा देते हैं, तो गोल्ड भी सोच के देखो, अरे पेपर कहाँ से करंट देता है क्या पेपर, बताओ। बताइए एग्जाम्पल ऑफ एमॉर्फस, रबड़ है क्या, रबड़ है या मीका है? तो आंसर इस क्वेश्चन का रबड़ है, बहुत ही आसान से, बाकी क्रिस्टलाइन है, है ना। ऐसा unit of electric current is ampere, कुछ ज़्यादा आसान question. Most abundant gas of the earth hydrogen है, कुछ ज़्यादा आसान क्वेश्चन आ रहे हैं। थायमिन विटामिन का नाम बताइए कौन सा, जैसे बायोटिन बी सेवन है, जैसे बायोटिन बी सेवन है वैसे थायमिन का नाम बताइए, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। थायमिन जो है इसका आंसर क्या होगा, ये क्या बीटा कॉम्प्लेक्स कैटेगरी के हैं? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, बीटा कॉम्प्लेक्स थायमिन जो है विटामिन बी वन है, ठीक है। थायमिन क्या है, विटामिन बी वन है। बहुत सिंपल सा सवाल है, विटामिन बी वन है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, amount of electric charge flowing per second, ठीक है, amount of electric charge flowing per second. बेटा आवाज सही आ रही है, साउंड ओके है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। ध्यान रखना ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, आपको विटामिन के क्वेश्चन आने ही आने, चाहे कितना पुराना टॉपिक हो जाए विटामिन का क्वेश्चन आता है, ठीक है। ये भी गलत होते हैं बच्चों के, विटामिन वन इसका आंसर है, ठीक है। इट्स कॉल्ड करंट, लेकिन अब ये कौन सा है, इलेक्ट्रिक करंट लिखा हुआ है, सिंपल सा, इट्स कॉल्ड करंट की इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो करता है पर सेकंड, उसे हम करंट ही कहते हैं। इसमें से कौन सा वेक्टर क्वांटिटी है, जल्दी से बताइए, इसमें से कौन सा वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर मोमेंटम है ना, बाकी मास, स्पीड, वॉल्यूम ये सब जो है वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, स्केलर है बाकी ना। Electromotive force of a given cell, which device is used to measure the electromotive force of given cell. किसी भी सेल का इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को मेजर करने के लिए इसमें से कौन सा डिवाइस होता है, जल्दी से बताइए कौन सा डिवाइस होता है इसमें से, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर है, इस क्वेश्चन का आंसर ध्यान रखिएगा पोटेंशियोमीटर, पोटेंशियोमीटर गैल्वेनोमीटर मत लगाना, ठीक है, गैल्वेनोमीटर मत लगाना। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट रियोस्टेट रेजिस्टेंस से संबंधित है, ठीक है, रियोस्टेट किससे संबंधित, रेजिस्टेंस से बताइए या फिर किसी और से बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन में। ये सब क्वेश्चन फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो सब कुछ आपका रिवाइज हो जाएगा। <coughs> दो टेम्पररी डाइपोल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसे हम क्या कहते हैं? दो टेम्पररी जो डाइपोल है उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होता है उसे हम क्या कहते हैं? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, देखो उसे हम क्या कहते हैं, नाम से ही वैसे पता चला डिस्पर्जन फोर्सेस, क्योंकि टेम्पररी डाइपोल है, डिस्पर्स हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर देखो डाइपोल इंड्यूस डाइपोल फोर्स नहीं है आंसर इस क्वेश्चन का, डिस्पर्जन फोर्सेस, ये गलत होता है। Which of the following gas law shows the relation volume और नंबर ऑफ गैस पार्टिकल के बीच का रिलेशनशिप जो है कौन से लॉ में, बताइए आंसर क्या है, वॉल्यूम ऑफ, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ गैस और नंबर ऑफ गैस पार्टिकल, इसका रिलेशन कौन से लॉ में दिखाई देता है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सौरभ आप जरूर इसे रिवाइज कर सकते हो क्योंकि आपको जो है कहीं ना कहीं क्वेश्चन मिल जाते हैं, बाकी आपका ठीक है syllabus आपको पता होना चाहिए। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का दोस्तों ध्यान रखिएगा चार्ल्स लॉ इसका answer. Which of the following has the lowest frequency in electromagnet. देखो अभी लोएस्ट फ्रीक्वेंसी का कह रहा है, पहले एक हमने हाई एनर्जी का देखा ना, जो सबसे हाई एनर्जी है सबसे लो एनर्जी का, सबसे लो एनर्जी का देखा, ठीक है, अब सेम लोएस्ट फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, ध्यान रखना, कंसेप्ट समझो इस चीज को। रेडियो वेव सेम आंसर आ गया ना, तो इतना ध्यान रखो, low energy is directly proportional to low frequency is inversely proportional to wavelength.
ठीक है, ध्यान रखिएगा, अगर किसी की लो एनर्जी है, लो फ्रीक्वेंसी है, तो कहने का मतलब है उसकी हाई वेवलेंथ होगी, और इसकी सबसे हाई वेवलेंथ है, ध्यान रखना इसकी सबसे हाई वेवलेंथ भी है। ठीक है, तो सबसे नीचे है ना, तो सबसे लो एनर्जी, सबसे लो फ्रीक्वेंसी, लेकिन सबसे हाई वेवलेंथ है। तीन चीजें याद रखना है इसकी। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ज़ेरोप्लेंथेमिया जो है, which vitamin causes this issue, तो विटामिन ए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर विटामिन ए, आसान क्वेश्चन है। कंट्री ऑफ विंड्स, कौन सी कंट्री को कंट्री ऑफ विंड्स कहा जाता है? विंड मतलब इधर विंड एनर्जी का प्रोडक्शन ज्यादा है, ठीक है, विंड एनर्जी का प्रोडक्शन ज्यादा है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, डेनमार्क इसका आंसर। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है Denmark. The process of breaking molecule in the absence of oxygen is called as what? ठीक है, तो इस क्वेश्चन देखो, प्रोसेस ऑफ एक एब्सेंस में, अगर ऑक्सीजन के एब्सेंस में हो रहा है एनएरोबिक है, सिंपल सा है कि अगर ऑक्सीजन के एब्सेंस में हो रहा है एनएरोबिक है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। When particle and anti particles comes in contact with each other क्या होता है? एक पार्टिकल और ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, एनिहिलेट ईच अदर, इसका आंसर है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा आपका, डिफिकल्ट हो जाएगा ज़्यादा ही। लॉ ऑफ ग्रेविटेशन किस पे अप्लाई होता है? तो किसी भी तरीके की बॉडी पे अप्लाई होता है, any pair of body. Which of the following material have nearly zero temperature coefficient of resistance? बताइए, zero temperature, zero temperature coefficient of resistance इसमें से किसका है, जल्दी से बताइए। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, मैग्नीन इसका आंसर है, मैग्नीन इसका आंसर है, ठीक है, पूछा जा सकता है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस question what does wave transmit from one place to another. देखो जब वेव ट्रांसमिट हो रही है तो वो एनर्जी ट्रांसमिट करती है क्या? जल्दी से बताएगा, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, जब वेव ट्रांसमिट हो रही है तो क्या वो एनर्जी ट्रांसमिट करती है? जल्दी से बताइएगा। मैं ऐसा ही एक सेशन और भी लगा दूंगा साइंस का रिवीजन के लिए, नए क्वेश्चन जो डलवाए हैं वो धीरे धीरे रिवाइज करेंगे, तो आप रिवाइज कर सकते हैं। आंसर इस क्वेश्चन का एनर्जी, ठीक है, एनर्जी है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, which of the following is called as philosopher bull. बताइए किसे हम इसमें से फिलोसोफर बुल कहते हैं, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है फिलोसोफर बुल? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है जिंक ऑक्साइड। जिंक ऑक्साइड इसका आंसर है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, ठीक है, जिंक ऑक्साइड इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए periscope is use for which of the following. बताइए पेरिस्कोप किसके लिए यूज होता है? चलिए तो आंसर देखो, पेरिस्कोप जो है to see the water level from submarine, simple सा है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ये इसका आंसर है।
चलिए, तो इस क्वेश्चन का answer, which device use ultrasonic wave for getting image internal organ human body. तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, तो वो एम आर अल्ट्रासाउंड करते हैं, एमआरआई स्कैनर करते हैं। तो आंसर इस क्वेश्चन का अल्ट्रा लिखा हुआ है ना, तो अल्ट्रासोनिक का तो अल्ट्रासाउंड ही होता है, है ना। नहीं तो ऐसे तो एमआरआई भी है, लेकिन अल्ट्रा अल्ट्रासाउंड लिखा है इस अल्ट्रासोनिक की यूज को लेके। Number of waves crest passing through a point in a unit time, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। अभी ये सेशन थोड़ा सा शॉर्ट है, वैसे मैं आपको बस इतना बता रहा हूँ कि मैं आपकी साइंस की सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है। बाकी आपके करंट अफेयर के सेशन एंड ऑल होंगे, तो आप अभी उसमें जुड़िएगा, ठीक है। तो अभी फिर मिलते हैं। ये लास्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। साइंस की सीरीज अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, टाइमिंग मैं आपको सात बजे बता दूंगा, ठीक है। अभी फिर करंट अफेयर के सेशन में मिलते हैं, जो आपका टाइमिंग मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, फ्रीक्वेंसी इसका आंसर है, ठीक है, ये फ्रीक्वेंसी इसका आंसर है। तो अभी आपसे मिलेंगे साइंस की सीरीज में, ठीक है। ध्यान रख, जो करंट अफेयर और बाकी सीरीज है, सात बजे क्लासेस जो होती हैं वो देखिए, ठीक है। कल वर्ल्ड अफेयर की क्लास देख लीजिएगा। ये मैंने पूरा एक सीरीज बना दिया है, तीन सौ चार सौ क्वेश्चन का, आधे आधे घंटे के सेशन में जो है इसको मैं कवर कराऊंगा, ठीक है। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, Aman Sir Wifistudy, जिसमें आप जुड़ सकते हो। पीडीएफ आपको इसी में मिलेगी, ठीक है। Telegram channel Aman sir wifistudy पे पीडीएफ आपको मिलेगी, ठीक है। बाकी हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। बस एक शुरुआत है साइंस की सीरीज की। Thanks a lot, मिलते हैं आपसे।